दिल्ली में कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के मामले अब बढ़ते जा रहे हैं। ओमिक्रॉन के दो नए मामले सामने आए हैं, जिसके बाद दिल्ली में अब ओमिक्रॉन से संक्रमण लोगों की संख्या 24 हो गई है। दिल्ली के स्वास्थ्य विभाग ने ये जानकारी दी है। कोरोना के खतरे को देखते हुए सीएम केजरीवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया कि सरकार ने अब दिल्ली के कोविड 19 के सभी पॉजिटिव मामलों को जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजने का फैसला किया है। अरविंद केजरीवाल ने कहा कि ओमिक्रॉन के खतरे को देखते हुए घबराने की जरूरत नहीं है। यदि कोई नया कोरोना वायरस संस्करण फैलता है तो हमारे पास अस्पतालों में पर्याप्त व्यवस्था है। साथ ही उन्होंने कहा कि वे केंद्र से दिल्ली में कोविड टीके की बूस्टर खुराक देने की अनुमति देने की अपील करते हैं। केजरीवाल ने कहा कि हम घरों में एकांतवास व्यवस्था को मजबूत करेंगे, क्योंकि कोविड के अधिकांश नए मामलों में अस्पताल में भर्ती होने की आवश्यकता नहीं होगी।
ओमिक्रॉन का कितना असर हो सकता है, उसके क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, हमें क्या-क्या स्टेप्स उठाने हैं, इन सारी चीज़ों के ऊपर कई एक्सपर्ट्स को भी बुलाया गया था, उनके साथ चर्चा हुई। तो एक तो एक्सपर्ट्स ने ये बताया कि ओमिक्रॉन फैलता बहुत तेज़ी से है, बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैलता है, आ, लेकिन इसके सिम्टम्स बहुत माइल्ड हैं। बुखार थोड़ा सा होता है, तो बहुत माइल्ड सिम्टम्स हैं, इसमें हॉस्पिटलाइजेशन भी कम होता है और डेथ्स के भी काफ़ी कम चांसेस हैं। सबसे पहले मैं दिल्ली के सभी लोगों को ये कहना चाहता हूँ कि घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, पैनिक करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आ, पहली चीज़ तो जैसा मैंने कहा कि एक्सपर्ट्स कह रहे हैं बहुत माइल्ड है, लेकिन अगर आपको अस्पतालों की ज़रूरत भी पड़ेगी, दवाइयों की ज़रूरत भी पड़ेगी, तो दिल्ली सरकार ने सारे इंतज़ाम किए हुए हैं, अच्छे से इंतज़ाम किए हुए हैं। हॉस्पिटल्स भी मिलेंगे, बेड्स भी मिलेंगे, ऑक्सीजन की भी पूरी हमने व्यवस्था कर ली है, किसी तरह की कोई कमी नहीं होने देंगे।
केजरीवाल ने कहा कि विशेषज्ञों का मानना है कि कोरोना का ओमिक्रॉन वेरिएंट इतना खतरनाक नहीं है, लेकिन ये फैलता तेजी से है। किसी भी स्थिति से निपटने के लिए दिल्ली में हमने पर्याप्त इंतजाम कर लिए हैं। सभी से निवेदन है कि बाहर मास्क पहनकर ही निकलें और कोरोना को फैलने से रोकें।